नमस्कार, News18 MadhyaPradesh Chhattisgarh देख रहे हैं आप। मैं हूं अपर्णा मौजम। एमपी अब तक की शुरुआत कर रहे हैं राजगढ़ से मिल रही बड़ी खबर के साथ, जहां borewell में पांच साल की मासूम के गिरने की खबर है। पिपलिया रसोड़ा में borewell में गिरी बच्ची, मौके पर रेस्क्यू टीम रवाना हो चुकी है। बोड़ा थाना इलाके की घटना है, बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। पिपलिया रसोड़ा में यह हादसा हुआ जहां एक मासूम बच्ची borewell में जा गिरी। बच्ची की उम्र पांच साल बताई जा रही है और रेस्क्यू टीम मौके के लिए रवाना हो चुकी है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं राजगढ़ से, जहां पिपलिया रसोड़ा में borewell में पांच साल की बच्ची के गिरने की खबर है। तस्वीरें भी आप उस जगह की देख रहे हैं जहां ये हादसा हुआ है, जहां एक बच्ची इस borewell में जा गिरी। मौके पर बड़ी संख्या में लोग इकट्ठा हो गए, रेस्क्यू टीम को बुलाया गया है और ये घटना है बोड़ा थाना इलाके की, जहां पिपलिया रसोड़ा में ये मासूम बच्ची borewell में जा गिरी। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, ये breaking news राजगढ़ से, जहां बोड़ा थाना इलाके में पिपलिया रसोड़ा में ये बच्ची के borewell में गिरने की खबर है। बच्ची की उम्र पांच साल बताई जा रही है। मौके पर रेस्क्यू टीम मौके के लिए रवाना कर दी गई है और जैसे ही टीम पहुंचेगी रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया जाएगा। लेकिन उससे पहले बड़ी संख्या में स्थानीय लोग इकट्ठा हो गए हैं। लगातार इस मामले में मदद मांगी जा रही है। राजगढ़ से ये खबर आपको बता रहे हैं, जहां एक पांच साल के मासूम के borewell में गिरने की खबर है। तो पांच साल की एक मासूम borewell में जा गिरी, ये हादसा हुआ है बोड़ा थाना इलाके में। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, ये मामला borewell में पांच साल की मासूम के गिरने का है। राजगढ़ से ये बड़ी खबर, जहां पिपलिया रसोड़ा में एक बच्ची borewell में जा गिरी। बच्ची की उम्र पांच साल बताई जा रही है और मौके के लिए जैसे ही इस घटना की जानकारी मिली वैसे ही रेस्क्यू टीम को मौके के लिए रवाना कर दिया गया है। पूरी अपडेट अपने सहयोगी से हम लेंगे जो इस पूरे मामले को लेकर नजर बनाए हुए हैं, किस तरह से बच्ची यहां गिर गई है borewell में और अभी फिलहाल क्या स्थिति है, क्या स्टेटस है रेस्क्यू ऑपरेशन टीम का, ये भी हम जानेंगे। शैलेंद्र भदौरिया हमारे सहयोगी जुड़ गए हमारे साथ। शैलेंद्र, क्या जानकारी है आपके पास?
देखिए बिल्कुल ये ये पूरा मामला पिपलिया रसोड़ा गांव का है और ये बताया जा रहा है कि ये परिवार के साथ बच्ची अपने खेत पर बने कुएं के पास ही वहां पर मौजूद थी और चूंकि देखिए खेती किसानी का काम चल रहा है, परिवार जो है वो किसानी के काम के लिए वहां पर गए थे और उसी दौरान खेलते खेलते ये मासूम जो है पाँच साल जिसकी उम्र बताई जा रही है borewell में गिर गई है और जैसे ही borewell में गिरी लोगों ने उसको बाहर निकालने का प्रयास भी किया, लेकिन चूंकि borewell जो है काफी गहरा बताया जा रहा है, हालांकि अभी अनुमानित नहीं है कि कितना गहरा है, लेकिन बताया जा रहा है काफी गहरा है और जिसके चलते उसको नहीं निकाल पाए। लेकिन जो रेस्क्यू टीम है उसको तत्काल प्रभाव से यहाँ राजगढ़ से भेजा गया। इसके अलावा भोपाल से भी जो टीम है, जब राजगढ़ की टीम वहां पहुंचेगी और मौके पर जब वो देखेगी कि आखिर किस तरह की स्थिति वहां बन रही है, उसके बाद भोपाल से भी एक टीम भेजी जाएगी। देखिए क्योंकि ये बहुत जरूरी हो जाता है कि सबसे पहले वहां पर रेस्क्यू टीम पहुंचे। देखिए पिछले दिनों जिस तरीके से हमने देखा कि लटेरी में एक बच्चा जो है वो borewell में गिरा था और उसके बाद स्थानीय स्तर पर उसको बाहर निकालने के लिए रस्सी जो रस्सी या, या फिर कहें कि साड़ी जो है डाली गई थी और उसको खींचने का प्रयास किया गया था।
जी।
ऐसे में वो रस्सी जब टूट गई थी तो बच्चा और गहरी स्थिति में चला गया था। तो ऐसे में अभी उनको निर्देश दिए गए हैं कि केवल नजर बनाए रखें, किसी तरह से कोई निकालने का प्रयास ना करे, क्योंकि जब तक एक्सपर्ट की टीम वहां नहीं पहुंचती है तब तक बच्ची को निकालने का कोई प्रयास न किया जाए। तो फिलहाल जो है वो इंतजार किया जा रहा है रेस्क्यू टीम पहुंचने की। जिले से जो टीम रवाना हुई है वो जल्द से जल्द उस गाँव में पहुंचने की संभावना जो है बताई जा रही है कि जल्द से जल्द वहां पहुंचेगी और उसके बाद ये रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया जाएगा। अभी प्रारंभिक जानकारी के अनुसार जो है वो अपने परिवारजनों के साथ ही खेत पर गई थी और उसी दौरान इस हादसे का वो शिकार हो गई है। जी
शैलेंद्र, शुक्रिया आपका इस जानकारी के लिए। तस्वीरें दर्शकों को यहां पर दिखा रहे हैं। शैलेंद्र, आप बने रहिए हमारे साथ और आपसे जानेंगे इस पूरे मामले को लेकर जानकारी। फिलहाल तस्वीरें यहां पर दर्शकों को मैं दिखा रही हूं कि किस तरीके से ये पहली तस्वीरें ये हम दर्शकों को दिखा रहे हैं, किस तरह से इस borewell में जा गिरी है पांच साल की बच्ची और ये हादसा हुआ। लोकल स्तर पर लोगों ने उसकी मदद करने की कोशिश की, लेकिन ऐसे में रस्सी बीच में ही टूट गई और बच्ची और गहरी जगह पर जाकर फंस गई है। रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए टीमें रवाना कर दी गई हैं। शैलेंद्र हमारे साथ लगातार बने हुए हैं, उनसे जानकारी हम हासिल कर रहे हैं। शैलेंद्र, जरा बताएं। और
देखिए बिल्कुल जिस तरीके से लगातार हमने देखा कि जब भी कोई घटनाक्रम होता है उसके बाद लगातार ये निर्देश जारी किए जाते हैं सभी कलेक्टरों को इस तरह के borewell खोले ना छोड़े, लेकिन उसके बावजूद भी इस तरह की घटनाओं की पुनरावृत्ति जब बार बार होती है तो समझ में आता है कि किस तरीके से लापरवाही जो है वो ग्रामीण स्तर पर बढ़ती जा रही है। और देखिए सबसे बड़ी खास बात, एक बात और अपर्णा जो अक्सर देखने में आती है कि जब भी इस तरह का कोई घटनाक्रम आता है पता चलता है अपने ही खेत में बने borewell में जो बच्चे गिर जाते हैं, तो ये अपने आप में बड़ा चिंतनीय विषय है। हालांकि इस मामले को लेकर जो टीमें हैं वो अब रवाना की गई हैं स्थानीय स्तर पर।
जो वहां पर जो राजगढ़ से वहां पर अब बच्ची का रेस्क्यू का काम शुरू किया जाएगा जल्द ही। और ये सबसे बड़ी बात अभी ये देखने वाली बात होगी कि बच्ची कितनी गहराई पर फंसी हुई है, क्योंकि अभी इसका आकलन नहीं हो पाया कि आखिर कितनी गहराई पर बच्ची फंसी हुई है। और borewell जो है वो बताया जा रहा है कि काफी दिनों से बंद भी पड़ा हुआ था और ऐसे में उस बच्ची गिरी है। तो फिलहाल अभी जो स्थानीय ग्रामीण है केवल borewell पर नजर बनाए हुए हैं कि किसी तरह की कोई मिट्टी आदि उसमें ना जाए, क्योंकि बच्ची से बात करने का प्रयास भी जो है वो किया जाएगा और सीसीटीवी के माध्यम से उसकी लोकेशन जो है वो ट्रेस की जाएगी सबसे पहले कि आखिर कितनी किस हाइट पर जो है वो फंसी हुई है और उसके बाद जो है वो रेस्क्यू शुरू किया जाएगा। जी,
गहराई की कोई जानकारी, कितना गहरा है ये borewell? शैलेंद्र,
देखिए अभी तक इस, इस, इस बारे में किसी तरह की कोई जानकारी सामने नहीं है। ये बताया जा रहा है 140 150 फीट के लगभग इसकी गहराई है, लेकिन बच्ची किस लेवल पर फंसी हुई है इस बात का अभी किसी को कोई जानकारी नहीं। जब तक एक्सपर्ट्स की टीम नहीं पहुंचेगी, सीसीटीवी जब उसमें डाला जाएगा या फिर जो दूसरे अन्य उपकरण है उनके माध्यम से उसकी गहराई का पता लगाया जाएगा कि आखिर कितनी ये गहराई और कितनी गहराई पर जाकर बच्ची फंसी है।
जी,
सबसे महत्वपूर्ण तो यही है कि उसकी लोकेशन जब तक ट्रेस नहीं होगी तब तक आगे की कार्रवाई नहीं होगी। सबसे पहले उसकी लोकेशन पता किया जाएगा कि आखिर जो borewell है उसकी कितनी गहराई पर वो बच्ची फंसी हुई है और किस स्थिति में फंसी हुई है। कई बार ये देखने में आता है कि सीधे तौर पर जब बच्चा सीधा गिरता है तो जल्दी आसानी से निकालने में मदद जो मिल जाती है, क्योंकि पांच साल की बच्ची है, सुन सकती है, समझ सकती है। तो ऐसे में पहला प्रयास ये होगा कि रस्सी के माध्यम से बच्ची, बच्ची को वापस निकाला जाए, लेकिन सबसे पहले ये देखना होगा कि आखिर उसकी गहराई कितनी है। तो पहले जब टीम वहां पहुंचेगी तो परिवारजनों से बात करके उसकी borewell की स्थिति को समझा जाएगा।
कितने बजे की ये घटना है शैलेंद्र, इस बारे में कोई जानकारी और कब तक रेस्क्यू टीम पहुंच जाएगी, इसको लेकर कोई इनपुट मिल पा रहा हो?
देखिए, जो स्थानीय जो अधिकारी हैं उनसे जो बात हुई उनके अनुसार यही है कि राजगढ़ से टीमें रवाना कर दी गई हैं। ग्रामीण क्षेत्र है जो जो पिपलिया रसोड़ा, उस गांव तक पहुंचने में बताया जा रहा है कि अब से कुछ देर बाद ही ये टीमें पहुंच जाएंगी और जल्द ही रेस्क्यू का काम भी शुरू कर दिया जाएगा। जी
शैलेंद्र, आपने बताया था कि जो स्थानीय लोग हैं, जब ये घटना हुई तो उस वक्त उन्होंने बच्ची की मदद करने की कोशिश की, उसको बाहर निकालने की कोशिश की, लेकिन उस कोशिश नाकाम तो हुई, साथ ही बच्ची और गहराई में फंस गई।
देखिए, बिल्कुल निश्चित तौर पर जब इस तरह के घटनाक्रम पेश होता है तो आसपास जो लोग वहां मौजूद रहते हैं सबसे पहले का प्रयास यही होता है कि किसी भी तरह जो जो बच्चा उसमें या बच्ची जो गिरी है उसको बाहर निकाला जाए। लेकिन इस तरह के प्रयास जो है वो अक्सर हमने देखे कि कुछ जगह सफल भी होते हैं। हाल ही में जिस तरीके से हमने देखा था कि छतरपुर में एक बच्ची जब फंस गई थी तो उसको स्थानीय यानी रेस्क्यू टीम के पहुंचने के पहले ही जो स्थानीय लोग थे उनकी मदद से उसको बाहर निकाल लिया गया था। लेकिन अभी फिलहाल इस मामले में इस तरह की कोई भी इनपुट नहीं है। हालांकि प्रयास जरूर किया गया था लेकिन वो उनका प्रयास सफल नहीं हुआ, इसीलिए उन लोगों को साफ तौर पर हिदायत दे दी गई कि फिलहाल जो बच्ची borewell में फंसी है उसको वहीं पर रहने दिया जाए और किसी तरह का कोई प्रयास जो है वो स्थानीय लोगों के द्वारा न किया जाए जब तक कि एक्सपर्ट नहीं पहुंच जाते हैं, क्योंकि एक्सपर्ट जब पहुंचेंगे उसकी लोकेशन ट्रेस की जाएगी और उसके आधार पर ही उसको निकालने के प्रयास किए जाएंगे कि क्या वह रस्सी पकड़कर आ सकती है या फिर कुछ और जो दूसरे उपाय है उसके माध्यम से बच्ची को सुरक्षित बाहर निकाला जाएगा। जी
शैलेंद्र, borewell यहां पर कब से बंद पड़ा है, इसको लेकर क्या जानकारी मिल पाई है?
देखिए, बताया यही जा रहा है कि काफी लंबे समय से ये borewell का खनन कराया गया था, लेकिन चूंकि इसमें पानी आदि ना होने के चलते ये फिलहाल बंद था और ये, ये, ये बताया जा रहा है कि उनके परिवार के लोगों का ये ये borewell था। तो फिलहाल अभी देखिए पहली प्राथमिकता जो है वो रेस्क्यू टीम जो पहुंची पहुंचने वाली है उसकी यही है कि जल्दी से जल्दी बच्ची को बचाया जाए। हालांकि ये बताया जा रहा है कि उनके परिवार का ये borewell और काफी समय से बंद पड़ा था और खेत पर ही ये borewell था, जिसके बाद ये घटनाक्रम सामने आया है।
यानी कि आप ये कह रहे हैं कि जिस बच्ची के साथ ये घटना हुई है उसी परिवार का ये borewell था।
देखिए, अभी जो प्रारंभिक जानकारी आ रही है उसके अनुसार यही बा, बात सामने आई है कि जिस परिवार की ये बच्ची उन्हीं के परिवार का ये ये borewell बताया जा रहा है और वहां पर परिवारजनों के साथ ही ये बच्ची वहां पहुंची थी और वो लोग खेत में काम कर रहे थे और बच्ची जो है वो खेलते खेलते इसमें गिरी है और गिरने के बाद जो है जब काफी देर तक बच्ची नजर नहीं तो उसके बाद जो है पता किया गया कि बच्ची जो है borewell में गिर गई है। जी,
तो क्या बच्ची से कोई बात, कोई संपर्क हो पाया है अभी तक?
देखिए, अभी तक की स्थिति में जैसा मैंने बताया कि स्थानीय लोगों ने प्रयास जरूर किया था, लेकिन वो उसमें सफल नहीं हुए और यही कारण है कि एक्सपर्ट की टीम ने साफ तौर पर यह जरूर कहा है कि उस गड्ढे जो borewell है उसके पास निगरानी रखें, किसी भी तरह की कोई मिट्टी आदि उसमें नहीं जानी चाहिए और उससे बात करने का प्रयास करें। लेकिन फिलहाल उसकी गहराई का कोई अंदाजा अभी नहीं लग रहा है कि आखिर कितनी वो गहराई में। हालांकि बात करने का प्रयास जो है वो जो परिवार वाले ऊपर है उनकी तरफ से किया जा रहा है, लेकिन जब तक रेस्क्यू की टीम नहीं वहां पहुंचती है, जब तक वास्तविक लोकेशन का पता नहीं लगता है उसकी कि आखिर किस गहराई पर फंसी है, तब तक कुछ भी कह पाना अभी मुश्किल है।
शैलेंद्र, आप बने रहिए हमारे साथ। दर्शकों को ये पूरी खबर और तस्वीरें एक बार फिर से हम समझा देते हैं। जो तस्वीर आप देख रहे हैं दरअसल वो borewell की तस्वीर देख रहे हैं, जिस borewell में एक मासूम बच्ची गिर गई है। ये जानकारी लगते ही पूरे वहां पर हड़कंप मच गया उस पूरे क्षेत्र में। राजगढ़ की ये घटना है जहां पांच साल की मासूम बच्ची अपने परिवार के लोगों के साथ इस, इस खेत में पहुंची थी। परिवार के लोग अपने खेत के काम में व्यस्त हो गए। बच्ची खेलते खेलते borewell के पास चली गई। जब बच्ची का बहुत देर तक अता पता नहीं लगा तो बच्ची को ढूंढा गया और फिर ये पता चला कि बच्ची इस borewell में जा गिरी है। स्थानीय लोगों ने अपने स्तर पर कपड़े की रस्सी बनाकर बच्ची को बाहर निकालने की कोशिश की, लेकिन वो कोशिश नाकाम हो गई और बच्ची और गहराई में चली गई। ये शुरुआती दौर की जानकारी मिल पाई है। रेस्क्यू टीम को इन्फॉर्म कर दिया गया है, भोपाल से भी रेस्क्यू टीम को बुला लिया गया है और जैसे ही टीम पहुंचेगी वैसे ही ऑपरेशन शुरू हो जाएगा। लेकिन ये स्थानीय लोगों को हिदायत दे दी गई है कि वो अपने स्तर पर कोई कोशिश ना करें, क्योंकि borewell कितना गहरा है, बच्चे को और मुश्किलें हो सकती हैं। ऐसे में बिना रेस्क्यू टीम के किसी भी तरह की कोई मदद करने की कोशिश यहां पर ना की जाए, क्योंकि रेस्क्यू टीम में एक्सपर्ट्स होते हैं, उन्हें पता होता है कि इस तरह के ऑपरेशन में किस तरह की दिक्कतें आ सकती हैं और कैसे इस तरह के ऑपरेशन को अंजाम दिया जाता है। और इसीलिए कहा गया है कि लगातार सिर्फ स्थानीय लोग और परिवार के लोग borewell पर नजर रखें और दूसरा अपने स्तर से कोई और प्रयास ना करें, क्योंकि ऐसे में उनके वो प्रयास बच्ची के लिए मुसीबतें और बढ़ाने का काम कर सकते हैं। जिस परिवार की बच्ची के साथ ये घटना हुई है वो बच्ची उसी परिवार का ये borewell बताया जा रहा है। काफी लंबे समय से ये बंद पड़ा हुआ था। ऐसे में बच्ची अपने परिवार के ही लोगों के साथ इस खेत में पहुंचती है। खेल खेल में बच्ची जब गायब हो जाती है तब परिवार के लोग उसे ढूंढने की कोशिश शुरू करते हैं और फिर ये पता चलता है कि बच्ची borewell में जा गिरी है। बच्ची की उम्र पांच साल है, तो ऐसे में अब परिवार के लोगों को, स्थानीय लोगों को ये कहा गया है कि वो सिर्फ borewell पर अपनी नजर बनाए रखें। एक्सपर्ट्स पहुंच रहे हैं, रायगढ़ से भी, राजगढ़ से भी एक्सपर्ट्स यहां पहुंच रहे हैं और साथ ही भोपाल से भी एक टीम को बुला लिया गया है। जैसे ही टीम पहुंचेंगी वैसे ही ऑपरेशन शुरू कर दिया जाएगा। लेकिन ये घटना हुई है पांच साल की बच्ची के साथ जो इस borewell में जा गिरी है, जिस borewell की तस्वीरें आपके टीवी स्क्रीन पर इस वक्त आप देख पा रहे हैं। राजगढ़ में बोड़ा थाना इलाके में यह घटना हुई है। पिपलिया रसोड़ा नाम की यह जगह है जहां पर बच्ची borewell में जा गिरी है। पांच साल की ये बच्ची है जिसके साथ ये घटना यहां पर हुई है। शैलेंद्र भदौरिया हमारे सहयोगी लगातार इस बारे में जानकारी दे रहे थे कि दे रहे हैं कि किस तरह से बच्ची के साथ ये घटना हुई है। शैलेंद्र, और कोई अपडेट आपको मिल पाया हो बच्ची के परिवार को लेकर या फिर रेस्क्यू टीम के स्टेटस को लेकर, कब तक पहुंच रही है रेस्क्यू टीम?
देखिए, जो स्थानीय अधिकारियों से बात हुई है उसके अनुसार उनका यही कहना है कि अब से कुछ देर बाद है जो रेस्क्यू की टीम वहां पहुंच जाएगी। हालांकि स्थानीय स्तर पर अगर मैं बात करूं तो राजस्व अमले को वहां भेज दिया गया है, वो वहां पर पहुंच गए। इसके साथ ही पुलिस प्रशासन की टीम भी वहां पहुंची हुई है ताकि किसी तरह की कोई अप्रिय स्थिति ना बन पाए। क्योंकि कई बार हमने ये देखा है कि जैसे ही इस तरह की घटनाक्रम की जानकारी लोगों को मिलती है, स्थानीय लोगों को, तो बड़ी संख्या में लोग जो है वो borewell के आसपास पहुंच जाते हैं। तो ऐसे में स्थिति को नियंत्रण में रखने के लिए राजस्व का अमला भी वहां पहुंच चुका है। इसके अलावा पुलिस फोर्स भी जो है वो मौके पर है ताकि किसी तरह की स्थिति को अप्रिय ना होने दिया जाए और लगातार जो रेस्क्यू टीम है उससे संपर्क किया जा रहा है कि जल्द से जल्द वो वहां पर पहुंचे। चूंकि रात हो चुकी है और ऐसे में जो उचित लाइट का प्रबंध भी तत्काल प्रभाव से करना होगा, तो तमाम जो इंतजाम हैं उनको करने में प्रशासन जुटा हुआ है। क्योंकि देखिए मौसम भी सर्द है तो ऐसे में सर्दी से बचने के उपाय हो और इसके अलावा लाइटिंग की प्रॉपर व्यवस्था।
जी शैलेंद्र, रोक रही हूं आपको यहाँ पर। उस मासूम बच्चे की तस्वीर भी हम यहाँ पर टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं, जो बच्ची इस समय borewell में फंसी हुई है और ये पांच साल की इसकी उम्र थी, अपने परिवार के लोगों के साथ ही थी बच्ची, लेकिन खेल खेल में बच्ची borewell में जा गिरी। देखिए जरा सी बच्ची से नजर हटी और ये घटना हो गई। यहाँ पर परिवार के लोगों के साथ बच्ची मौजूद थी, लेकिन परिवार के लोग अपने काम में व्यस्त हुए और थोड़ी सी देर के लिए जो नजरअंदाज किया गया, उसी दौरान बच्ची borewell में जा गिरी। ये पांच साल की मासूम इस समय borewell में फंसी हुई है और लगातार उसको बाहर निकालने के लिए अब बस इंतजार हो रहा है रेस्क्यू टीम्स के पहुंचने का। जैसे ही टीम्स पहुंचेंगी वैसे ही ये ऑपरेशन शुरू कर दिया जाएगा, लेकिन उस समय तक के लिए वहां स्थानीय लोगों को, परिवार के लोगों को ये सख्त निर्देश दिए गए हैं कि वो अपने स्तर पर कोई कोशिश ना करें, क्योंकि borewell कितना गहरा है, अभी अंदर की क्या स्थिति है, कहीं ऐसा ना हो कि उनकी कोशिशें बच्ची को बाहर निकालने की बच्ची के लिए नई मुसीबत खड़ी कर दे। शैलेंद्र,
बिल्कुल आपने ठीक कहा कि ये साफ तौर पर निर्देश दिए गए कि देखिए जिस तरीके से अभी borewell की वास्तविक स्थिति किसी को पता नहीं है कि आखिर कितनी कुल गहराई है और कितनी गहराई पर बच्ची फंसी हुई है, तो ऐसे में परिजनों के द्वारा जो जो स्थानीय लोग हैं उनके द्वारा जो प्रयास किए जाएंगे वो बच्ची के लिए परेशानी का सबब बन सकते हैं। और अब बस कुछ वक्त का इंतजार और करना है जो ग्रामवासी हैं या जो परिवार वाले, क्योंकि थोड़ी देर में जब रेस्क्यू की टीम जो है वो वहां पर पहुंच जाएगी और वो अपने जो मेजरमेंट के आधार पर ये पता करेंगे कि आखिर कितनी गहराई पर जो है बच्ची फंसी हुई है, इसके साथ ही किस स्थिति में है वो। देखिए बहुत सारी चीजें होती है, उसके अनुसार ही रेस्क्यू को आगे बढ़ाया जा सकता है कि क्या वो सीधे तौर पर सीधी है या फिर वो सर के बल नीचे गई है। तो इस तरह की जो चीजें हैं, जब तक सीसीटीवी फुटेज जो कैमरे के माध्यम से अंदर की वास्तविक स्थिति पता नहीं की जाएगी तब तक रेस्क्यू शुरू नहीं किया सकता। तो ऐसे में अब जो इंतजार है केवल रेस्क्यू टीम के वहां पहुंचने का, कि जैसे ही रेस्क्यू टीम वहां पहुंचती है तो उसके तत्काल बाद ही बच्ची को बाहर सकुशल बाहर निकालने के प्रयास जो है वो तेज कर दिए जाएंगे। हालांकि स्थानीय स्तर पर तमाम जो लोग हैं, जैसा बात जिस बात का मैंने जिक्र किया, चाहे वो राजस्व का अमला हो या फिर जो दूसरे पुलिस अधिकारी हो, वो वहां पर मौके पर पहुंचना शुरू हो गए हैं ताकि स्थिति को नियंत्रण में रखा जाएगा। लोग जो आसपास है उनको जो borewell है उससे दूरी पर रखा जाए, क्योंकि कई बार ये देखने में आता है कि जब आसपास जब लोग होते हैं तो मिट्टी के धसकने का डर भी बना रहता है। तो ऐसे में तमाम जो एहतियात है वो स्थानीय स्तर पर शुरू कर दिए गए हैं। अब से कुछ देर बाद जब रेस्क्यू की टीम वहां पहुंचेगी और उसके बाद बच्ची को सकुशल बाहर निकालने का काम जो है वो शुरू किया जाएगा। जी
बिल्कुल, हर कोई इंतजार कर रहा है कि जल्द से जल्द यहाँ पर रेस्क्यू टीम्स पहुंचे और बच्चे को बाहर निकालने के लिए कोशिशें शुरू की जाए। और यही प्रार्थना बच्ची का परिवार भी कर रहा है। जो मासूम बच्ची इस परिवार की पांच साल की जिसकी उम्र बताई जा रही है, वो इस borewell में जा गिरी है। पिपलिया रसोड़ा में ये घटना हुई है। रेस्क्यू टीम के पहुंचने का बस इंतजार हो रहा है और जिस परिवार की बच्ची के साथ ये घटना हुई है उसी परिवार का ये borewell बताया जा रहा है। borewell बंद पड़ा हुआ था यहाँ पर काफी दिन से और यहाँ खेलते खेलते बच्ची जा गिरी, ये जानकारी शुरुआती दौर में निकलकर सामने आई है। रेस्क्यू टीम्स को लेकर कहा जा रहा है कि रेस्क्यू टीम्स पहुंचेंगी और उसके बाद ये बच्ची को बचाने के लिए ऑपरेशन शुरू कर दिया जाएगा। शैलेंद्र, इससे पहले भी इस तरह के कई मामले सामने आए हैं, इस तरह के इस तरह की घटनाएं हुई हैं और ऐसे में बहुत तरह के चैलेंजेस सामने आते हैं जब रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया जाता है। तो
बिल, बिल्कुल आपने ठीक कहा अपर्णा, जिस तरीके से लगातार हम देखते आए हैं कि मध्य प्रदेश हो या पूरे देश भर में इस तरह के घटनाक्रम लगातार सामने आते रहते हैं और सामने आने के बाद तमाम जो सरकारें हों या स्थानीय स्तर पर तमाम तरह के आदेश भी जारी किए जाते हैं कि किसी तरह की लापरवाही खासकर borewell को लेकर न बरती जाए। कई कार्रवाइयों के हवाला भी दिया जाता है, लेकिन जैसे ही वो घटनाक्रम का कुछ दिन बीतते उसके बाद फिर लोग भूल जाते हैं और इस तरह की घटनाओं की पुनरावृत्ति होती है। और जिस बात का आपने जिक्र किया वो बहुत महत्वपूर्ण बात है, क्योंकि देखिए रेस्क्यू जब होता है तो बहुत बड़ी कई बार कई चैलेंजिंग फेस सामने आते हैं। देखिए चा, चा, अगर हमने जिस तरीके से देखा कि सीहोर में जब रेस्क्यू चल रहा था तो उस समय नीचे जो है पथरीली जमीन आ गई थी, जिसके चलते पांच फीट की खुदाई करने में भी प्रशासन को बारह से चौदह घंटे का समय लग गया था। और जिस तरीके से जिस बात का मैंने पहले जिक्र किया कि विदिशा के लटेरी में मिट्टी में नमी अधिक होने के चलते जो है वो खुदाई को बेहद स, स, जो स, आराम से करना पड़ रहा था, क्योंकि आप देखिए बड़ी मशीनें वहां चला नहीं सकते क्योंकि मिट्टी के धसकने का डर जो है वो बना रहता है। और ऐसे में मजदूरों के माध्यम से अंदर की खुदाई कराई गई थी, उसमें लगभग दस से बारह घंटे का समय उसमें भी लगा था। तो ये जो रेस्क्यू है उसके लिए सबसे पहले ये जरूरी है कि रेस्क्यू की टीम जब वहां पहुंचे और वो वास्तविक स्थिति का पता करे कि आखिर कितने फीट गहरा ये borewell है और कितनी गहराई पर जो है वो बच्ची फंसी हुई है, और इसके साथ ही बच्ची की पोजीशन क्या है, क्या वो अनकॉन्शियस है या वो बात कर रही है। यदि वो बात करने की स्थिति में है तो उसके माध्यम से रस्सी के माध्यम से।
शैलेंद्र, रोकना चाहूंगी जो है राम कुमार जी वो हमारे साथ जुड़ गए हैं। राम कुमार जी, ये जो घटना की जानकारी मिल रही है बच्चे के borewell में गिरने की, सर आपके पास क्या इंफॉर्मेशन है अभी तक?
हाँ, मैं वहीं स्वयं घटनास्थल पर खड़ा हूँ और रेस्क्यू टीम आ गई है और उसको लगातार वो ऑक्सीजन प्रदाय किया जा रहा है। मेडिकल टीम आ गई है और राजस्व विभाग के एसडीएम साहब वगैरह, एसडीओपी साहब सही आ गए, सभी लोग आ गए हैं। अब पूरी मतलब जितना भी बचाव के जो हैं सारे कर रहे हैं।
जी सर, कितना गहरा है ये borewell?
25 फीट गहरा तो बहुत है, लेकिन बीच में कुछ कटाव रहता है और तो बेयरिंग वगैरह का, तो उसमें अटकी हुई है।
तो 25 फीट की गहराई में बच्ची अटकी हुई है।
वो जी। तो नीचे बच्ची क्या नया बोर कर रहे थे, खेत में काम करते हुए वो खेलती हुई सरक गई उसमें।
और सर गिरी कैसे बच्ची, इस बारे में कोई जानकारी? और सर कितने बजे की घटना है ये?
ये है साढ़े पाँच पौने छह आसपास की।
जी, और सर अब तो अंधेरा भी वहां पर हो चुका है, तो किस तरह से इस ऑपरेशन को अंजाम दिया जा रहा है?
जी। नहीं, लाइट की व्यवस्था है, लाइट हम लोगों ने करा ली है कैसे भी करके। तो खेत है, गांव से काफी दूर है, लेकिन लाइट की व्यवस्था है।
जी, और सर कब तक निकाल लिया जाएगा बच्ची को, ऐसी कोई जानकारी?
जी। बस अब रेस्क्यू टीम लगी है, जितना जल्दी हो सके हम भी चाह रहे हैं कि जल्दी से जल्दी हो जाए।
जी सर, किस तरह से मतलब अब इस रेस्क्यू काम को शुरुआत शुरू किया गया है?
जी। नहीं, अभी तो उसको मेडिकल टीम लगी है, उसको ऑक्सीजन प्रदाय कर रहे हैं और जो जो जेसीबी वगैरह ये सब आ रहे हैं। क्या है कि बहुत थोड़ा बीहड़ क्षेत्र है, इंटीरियर एरिया है, सड़क से काफी दूर है, तो आने में थोड़ी सी परेशानी है, नहीं तो अभी हो जाएगा सब काम।
जी। हम्म। सर कोई बात हो पाई है क्या बच्ची से?
बच्ची बच्ची की आवाज आ रही है, उसको आवाज देते हैं तो आवाज देती है।
जी जी।
जी।
और परिवार के लोग भी वही हैं?
परिवार के लोग तो यहीं इसी गांव के रहने वाले हैं, उसी का खेत है, उसी की बच्ची है।
और उसी खेत में उनका borewell था जो बंद पड़ा हुआ था?
नहीं, हाँ नहीं, खुला ही है, वो नया खोल रहे थे, अभी ताजा नया नया खोल रहे हैं उसको, नया borewell बनाया हुआ है।
अच्छा, नया borewell बनाया हुआ है तो इसलिए खुला हुआ है ये।
जी जी
जी। और सर बच्ची को आपने कहा कि ऑक्सीजन पहुंचाई जा रही है।
जी, अभी ऑक्सीजन पहुंचाई जा रही है बच्ची को।
जी सर, तो मतलब फिर भी कोई आपको रेस्क्यू टीम बता पा रहे हो कि कितना घंटे का ये चल सकता है ऑपरेशन?
नहीं, ऑपरेशन अब जितना जल्दी हो सकता है, और ऑपरेशन में तो कितना टाइम लगता है, रेस्क्यू टीम कितना टाइम लगाती है।
जी सर, इक्विपमेंट प्रॉपर हैं, पर्याप्त हैं साधन?
जी, अब काम शुरू हो नहीं, पर्याप्त साधन की व्यवस्था कर रहे हैं।
जी
जी।
जी सर, बहुत धन्यवाद सर, आपका बहुत कीमती समय है। इस समय आप वही लोकेशन पर हैं, थाना प्रभारी हैं रामकुमार जी, जानकारी दे रहे थे कि रेस्क्यू टीम पहुंच चुकी है, मेडिकल असिस्टेंस की टीम पहुंच चुकी है और बच्ची को ऑक्सीजन की सप्लाई की जा रही है। बच्ची को जब आवाज देते हैं तो बच्ची उस आवाज पर रिस्पॉन्ड करती है। पांच साल की बच्ची है और जिस परिवार की बच्ची है उसी परिवार का ये खेत है, उन्हीं का ये borewell था जो बन रहा था, ताजा बना है ये borewell अभी, और बच्ची वहां खेलते खेलते उस borewell में सरक कर गिर गई, ये जानकारी मिली है। करीब साढ़े पांच पौने छह बजे की ये घटना है और ये बताया जा रहा है कि 25 फीट की गहराई में बच्ची फंसी हुई है, लेकिन बच्ची से बात हुई है। बच्ची जब उसे आवाज दी जाती है तो बच्ची उस पर रिस्पॉन्ड कर रही है और बच्ची को यहाँ पर सबसे पहले ऑक्सीजन की सप्लाई यहाँ पर की गई है। आ, क्योंकि अंधेरा हो चुका है तो रोशनी का इंतजाम कर लिया गया है, वहां पर व्यवस्था की गई है। काफी इंटीरियर इलाका है, ये अंदरूनी इलाका है और इसीलिए रेस्क्यू टीम को पहुंचने में इतना वक्त भी लगा, लेकिन अब क्योंकि मौके पर रेस्क्यू टीम पहुंच चुकी है तो प्राथमिकता यही है कि जल्द से जल्द बच्ची को सकुशल बाहर निकाल लिया जाए। और ये बड़ी घटना हुई है मध्य प्रदेश के राजगढ़ में, पिपलिया सोड़ा नाम की जगह है जहां पर परिवार के ही खेत में बच्ची अपने परिवार के साथ ही गई थी और खेलते खेलते बच्ची सरक कर इस borewell में जा गिरी और करीब 25 फीट की गहराई में बच्ची इस समय फंसी हुई है। ये जानकारी मौके पर मौजूद थाना प्रभारी हमें दे रहे थे। शैलेंद्र हमारे सहयोगी लगातार जुड़े हुए हैं। शैलेंद्र, आप तक भी जानकारी पहुंच रही होगी और अभी जो मौके पर मौजूद है थाना प्रभारी, उन्होंने भी पूरे मामले को लेकर इंफॉर्मेशन साझा की है।
देखिए बिल्कुल जो इन्फॉर्मेशन जो मैंने सुना वो एकदम अच्छी बात है कि कम से कम जो borewell भले ही कितना भी गहरा हो लेकिन बच्ची जो है वो 25 फीट के आसपास फंसी हुई। जिस तरीके से वो बता रहे थे कि बच्ची रिस्पॉन्ड भी कर रही है, अच्छी बात है। देखिए पांच साल की बच्ची है, लगातार रिस्पॉन्ड भी कर रही है। अभी फिलहाल उसको ये बात सही है कि सबसे पहले ऑक्सीजन मेडिकल टीम की तरह ऑक्सीजन उसको दिया जा रहा है। अब सीसीटीवी के माध्यम से उसको और यहाँ पर देखा जाएगा कि आखिर किस पोजिशन में है और यदि उससे बातचीत के बाद देखिए माइक्रोफोन भेजा जाएगा उसके पास जिसके माध्यम से उसके पास जो है वो आवाज प्रॉपर तरीके से पहुंच सके और उससे बातचीत की जाएगी, उससे पूछा जाएगा कि क्या वह रस्सी पकड़कर ऊपर आ सकती है, क्योंकि दूरी जो है वो बेहद कम है, 25 फुट की गहराई है। तो ऐसे में पहला प्रयास जो है वो रेस्क्यू टीम की तरफ से यही होगा कि रस्सी उसके पास भेजी जाए या कुछ टोकरी वगैरह कुछ ऐसा भेजा जाए कि जिसके माध्यम से जिसको आसानी से पकड़ के ग्रिप करके वो ऊपर धीरे धीरे उसको खींचा जाएगा, जिसके माध्यम से उसको निकालने का पहला प्रयास जो है वो किया जाएगा। और यदि ऐसा नहीं होता है तो फिर दूसरा ऑप्शन केवल और केवल पैरेलल गड्ढे का बचता है और उसी के जेसीबी के माध्यम से वो गड्ढे खोदे जाएंगे और गड्ढे के खोदने के बाद जो है वो उसको निकाला जाएगा। तो जिस बात का मैं जिक्र कर रहा था कि जब तक कि रेस्क्यू की टीम वहां नहीं पहुंचेगी तब तक इस बात को क्लियर नहीं कर सकता है कि आखिर कितनी जो गहराई है जिस पर वो फंसी हुई है। और जब अब रेस्क्यू की टीम जो वहां पहुंच गई है, मेडिकल स्टाफ वहां पहुंच गया है, तो प्रारंभिक जो जानकारियां हैं वो जुटा ली गई और उसके आधार पर अब आगे का रेस्क्यू का काम भी शुरू कर दिया गया है। जी
बिल्कुल, और राहत की बात यह है कि मौके पर रेस्क्यू टीम पहुंच चुकी है, मेडिकल हेल्प वहां पर है और परिवार के लोग तमाम होंगे ही वहां पर, क्योंकि ये हादसा परिवार के खेत में ही हुई है ये घटना। और लगातार कोशिश की जा रही है कि बच्ची से बात चलती रहे और बच्ची तक जो मेडिकल सप्लाई है, चाहे वो ऑक्सीजन की सप्लाई हो, वो पहुंचती रहे। शैलेंद्र, लेकिन देखिए बड़ी बात यह है कि जरा सा परिवार की आंखें नजरें घूमती हैं और बच्चा अक्सर इस तरह की घटनाएं बच्चे के साथ हो जाती हैं। परिवार का ही खेत था, परिवार के साथ बच्ची गई थी, कभी कल्पना भी नहीं की होगी कि इस तरह की घटना हो जाएगी।
बिल्कुल अपर्णा ठीक कहा। जिस बात का मैंने थोड़ी देर पहले भी जिक्र किया था कि मध्य प्रदेश में जितने हादसे मैंने देखे हैं या मैं ये कहें कि मैंने कवर किए, उसमें अक्सर ये देखने में आया है कि जो इस borewell में मासूम गिरता है वो उसके परिवार का ही होता है और उस परिवार की लापरवाही के चलते की, की जो खामियां जो है जो है कई बार उन मासूमों को भुगतना पड़ता है। हालांकि अच्छी बात है कि ये बच्ची पच्चीस फुट पर ही है, रिस्पॉन्ड कर रही है, रेस्क्यू की टीम समय पर पहुंच गई है, मेडिकल उसको उपलब्ध कराया जा रहा है। और जिस तरीके से जो बात जानकारी दी है कि देखिए जो borewell है वो अभी हाल ही में खुदवाया गया था, उसका काम अभी चल रहा था, तो ऐसे में बहुत आवश्यक हो जाता है कि जब आपने borewell खुदवाया तो उसको ढक दीजिए, क्योंकि जब तक आप उसमें मोटर लगाएंगे या दूसरा जो अन्य उपकरण उसमें लगाएंगे उसके पहले उसको ढक देना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर आप ढकेंगे नहीं तो लापरवाही का शिकार जो है वो आपके मासूम हो सकते हैं। ये आंकड़े जो है वो तमाम, अगर मैं पहले की बात करूं, तमाम जगह ये देखने में आया कि इस तरह की घटनाएं होती हैं। हालांकि रेस्क्यू टीम अब पहुंच चुकी है और उम्मीद सबको यही है कि चूंकि बच्ची रिस्पॉन्ड कर रही है, जल्द से जल्द बच्ची को सकुशल बाहर निकाल लिया जाएगा। जी
शैलेंद्र, बहुत बड़ी बात आप यहां पर बोल रहे हैं। देखिए, क्योंकि बहुत आसान होता है सरकार पर या किसी पर भी सवाल उठा देना, लेकिन जब हम अपने पर देख नहीं देखते हैं या अपनी इन घटनाओं से नहीं सीखते हैं तो अक्सर इस तरह की घटनाएं हो जाती हैं, इस तरह के हादसे हो जाते हैं। आपने जिक्र भी किया कि इससे पहले मध्य प्रदेश में भी इस तरह की घटनाएं हुई हैं और अधिकतर घटनाओं में पाया गया है कि वो borewell परिवार का ही होता है, जहां जरा सी लापरवाही की कीमत मासूमों को चुकानी पड़ती है। शैलेंद्र, आप बने रहिएगा, आगे भी हम आपसे अपडेट लेते रहेंगे। फिलहाल इस पूरी खबर पर और इस पूरी खबर पर नजर हमारी बनी हुई है, लगातार अपडेट आप तक पहुंचाते रहेंगे। एक छोटे से ब्रेक ले रुक रहे हैं, कहीं मत जाइए, हम जल्द लौट रहे हैं।